तो आज की इस वीडियो में हम Hero Xtreme 125R की प्राइस, डाउन पेमेंट और EMI के बारे में बात करेंगे। ये बाइक 23 जनवरी 2024 को लॉन्च हुई है, मतलब दो तीन दिन पहले ही लॉन्च हुई है। और इस बाइक के अंदर बहुत अच्छे अच्छे फीचर भी डाली गई है, जैसे कि abs आपको देखने को मिल जाएगी इस बाइक के अंदर। इस बाइक के अंदर आपको Bluetooth connectivity, call, SMS alert जैसे फीचर भी इस बाइक के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे। इस बाइक का जो लाइटिंग सेटअप करी गई है फुल्ली एलईडी लाइट सेटअप करी गई है और फ्रंट में तो आपको प्रोजेक्टर का हेडलाइट भी देखने को मिलती है और साथ में इसका जो टर्न इंडिकेटर है उसके अंदर आपको हैजार्ड सिस्टम भी देखने को मिल जाती है। इस बाइक के अंदर फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल दिया गया है, BS6 phase two वाली इंजन दी गई, 10 लीटर का फ्यूल टैंक है और ये बाइक दो वेरिएंट और तीन कलर ऑप्शन के साथ लॉन्च करी गई है। यहाँ पे अगर दोनों वेरिएंट की बात करें तो जो पहला वेरिएंट है मतलब कि बेस वेरिएंट वो है पंचानवे हजार रुपए की, नाइन्टी फाइव थाउजेंड रुपीज इसकी एक शोरूम प्राइस है, जिसके अंदर आपको आईबीएस देखने को मिलती है। abs इस बाइक के अंदर देखने को नहीं मिलती है। और वहीं पे इसके टॉप वेरिएंट की बात करें मतलब कि abs वर्जन की, और वो बाइक है निन्यानवे हजार पाँच सौ रुपीज की, मतलब कि ninety five thousand and five hundred इसकी एक शोरूम प्राइस है। तो देखो जो बेस वेरिएंट है उससे टॉप वेरिएंट की प्राइस की डिफरेंस की बात करें तो वो चार हजार पाँच सौ रुपये प्राइस की डिफरेंस हमें देखने को मिलती है। लेकिन आपके लिए एक सजेशन है कि अगर इन दोनों बाइक में से किसी भी बाइक को चूज करने का आपको मौका मिला तो नो डाउट आप abs वर्जन ही चूज करना, भले आपको साढ़े चार हजार रुपये एक्स्ट्रा देना पड़े, बिकॉज भाई सेफ्टी के मामले में ना abs बहुत बढ़िया है। जब आप पैनिक होकर के फ्रंट ब्रेक मारते हो ना तो abs ना होने के कारण एक्सीडेंट का चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, और जब abs रहती है ना तो एक्सीडेंट का चांस जो होता है ना बहुत कम जाता है। बट बाकी तो आपके ऊपर डिपेंड करता है भाई आपको कौन से मॉडल पसंद आती है। और देखो अभी तक मैंने आपको इस बाइक का एक शोरूम प्राइस बताया है, और जब आप ऑन रोड प्राइस पे जाओगे तो उसमें आरटीओ भी जुड़ेगी, इंश्योरेंस भी जुड़ेगी। तो जो आरटीओ जुड़ेगी उसकी प्राइस है सात हजार छह सौ रुपीज। ये प्राइस मेरे सिटी रायपुर छत्तीसगढ़ का बता रहा हूँ मैं, आप अपने शहर का देख लेना कितना है, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। एंड साथ में ऑन रोड के लिए इंश्योरेंस की भी जरूरत पड़ती है, सो इंश्योरेंस आपकी लगने वाली है सत्ताईस सौ सात रुपीज की, और ये प्राइस भी हमारे छत्तीसगढ़ रायपुर का ही बता रहा हूँ। सो जो बेस वेरिएंट है उसकी ऑन रोड प्राइस आ जाती है एक लाख पाँच हजार तीन सौ सात रुपीज, और वहीं पे टॉप वेरिएंट की प्राइस आ जाती है एक लाख दस हजार दो सौ पंचानवे रुपीज। और यहाँ पे मैं इस बाइक का EMI कैलकुलेट करने जा रहा हूँ। सो वहीं पे अगर बात करें इस बाइक की डाउन पेमेंट की तो देखो हर आदमी के लिए डाउन पेमेंट अलग-अलग हो सकती है, बट मैं इस वीडियो में रखा हूं कि कोई भी आदमी जीरो डाउन पेमेंट पे अगर इस बाइक को उठाता है, मतलब कि आपको कोई भी पैसा डाउन पेमेंट के नाम पे कुछ नहीं देना है, तो अगर आप जीरो डाउन पेमेंट पे इस बाइक को उठाते हो तो आपको कितनी EMI आने वाली है। तो देखो यहाँ पे हम जीरो रुपीज डाउन पेमेंट ले लेते हैं और दो साल का टाइम रखते हैं, जिसमें से आपको चौबीस महीने मिल जाएंगे। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो बारह परसेंट का इंटरेस्ट रेट रख लेते हैं, नौ से बारह परसेंट जब भी कोई बाइक खरीदने जाते हैं तो नौ से बारह परसेंट तक का इंटरेस्ट लगता है। सो वहीं पे अगर बात करें इसकी इंटरेस्ट के सहित टोटल कॉस्ट कितनी आएगी, तो इंटरेस्ट के सहित जो इसकी कॉस्ट बनेगी जीरो डाउन पेमेंट पे वो बनेगी एक लाख अट्ठारह हज़ार छः सौ रुपीज़ के आसपास बेस वेरिएंट का। और टॉप वेरिएंट की बात करें तो एक लाख चौबीस हज़ार दो सौ चौहत्तर रुपीज़ के आसपास बनेगा। और वहीं पे EMI की बात करें तो इसका जो EMI है जीरो डाउन पेमेंट पे बेस वेरिएंट का EMI आने वाली है चार हज़ार नौ सौ तैंतालीस रुपीज़ के आसपास। और वहीं पर टॉप वेरिएंट की बात करें तो टॉप वेरिएंट की जो EMI आने वाली है पाँच हज़ार एक सौ अठहत्तर रुपीज़ के आसपास जीरो डाउन पेमेंट पे। और जब आप डाउन पेमेंट करोगे कुछ बीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, तो इसकी जो EMI बहुत कम हो जाएगा यार। आप कमेंट कर देना कि मेरे को कितना डाउन पेमेंट करना है, तो मैं कमेंट में आपको रिप्लाई दे दूंगा। जितना आप डाउन पेमेंट करोगे उसमें से चौबीस महीने, अठारह महीने, कितने महीने के आपको EMI चाहिए, तो आप ये दो चीजें कमेंट कर दोगे नीचे तो मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा कि आपको कितने का EMI आने वाली है। वहीं पे अगर बात करें इस बाइक के अंदर कलर वेरिएंट की, तो जो पहला कलर है वो है कोबाल्ट ब्लू, और दूसरी कलर की बात करें तो वो है फ्रेस्टम रेड, और तीसरी कलर की बात करें तो वो है स्टालियन ब्लैक। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो कि आपको इन तीनों में से कौन से बाइक का कलर पसंद आती है। और वहीं पे अगर बात करें इस बाइक के डिलीवरी की, क्योंकि ये बाइक भाई तेईस जनवरी को ही लॉन्च हुई है, तो इस बाइक को जो डिलीवरी है वो आपको फरवरी में देखने को मिलेगी, मतलब फरवरी लास्ट तक आपको इस बाइक की डिलीवरी देखने को मिल जाएगी। एंड देखो भाई एक सजेशन और है कि इस बाइक को जितना जल्दी हो, अगर आप 125 सीसी के अंदर बाइक कोई खरीदने वाले हो तो जितना जल्दी इस बाइक को बाइक कर लेना, क्योंकि भाई बाद में प्राइस इसकी बढ़ सकती है, अभी प्राइस कम है। तो भाई इस बाइक का जो लुक है ना काफी बढ़िया है, तो इस हिसाब से ना इस बाइक का जो बिक्री है ना इंडियन मार्केट में बढ़ने वाली है, जिस हिसाब से इसके अंदर फीचर डाली गई है। तो जब ये ज्यादा बिकेगी इंडियन मार्केट में तो ऑब्वियसली बात है बाइक का शॉर्टेज होगा, तो इस बाइक का वेटिंग टाइम भी थोड़ा बहुत बढ़ सकती है। और आपको पता ही होगा कि जब टीवीएस राइडर पहली बार इंडियन मार्केट में लॉन्च हुई थी तब इसकी प्राइस कम थी, अभी तो बहुत बढ़ गई है यार। तो आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख देना, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके। मिलते हैं कल के एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।